हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास सेवेंथ की आपकी सामाजिक विज्ञान की वर्कशीट नंबर 32। डेट है आपकी 8 February 2021। आज की वर्कशीट का चैप्टर है आपका ईश्वर से अनुराग। प्यारे विद्यार्थियों, कक्षा छठी में हमने पढ़ा था कि इतिहास सिर्फ राजा रानियों की कहानियों का अध्ययन ही नहीं, बल्कि इतिहास में आमजन, स्मारकों एवं साहित्य के इतिहास को भी पढ़ते हैं। तो जैसा कि हमने क्लास छः में जाना था कि इतिहास में यानी हिस्ट्री में हम सिर्फ राजा रानी की कहानियाँ नहीं पढ़ती, बल्कि आम लोगों के बारे में, स्मारकों के बारे में और साहित्य के बारे में भी पढ़ते हैं। आज जिस अध्याय को हम पढ़ना शुरू करने वाले हैं वह इतिहास में भक्ति काल के नाम से जाना जाता है। हम यह पता लगाने की कोशिश करेंगे कि इस समय के संतों, लेखकों, नारियों व विभिन्न जाति धर्मों के लोगों का जीवन कैसा था, विभिन्न दर्शन व जीवन पद्धति के विषय में उनका क्या नज़रिया था। ठीक है, तो सबसे पहले आपका दिया गया है कि सातवीं से नवीं शताब्दी, नौवीं शताब्दी के बीच कुछ नए धार्मिक आंदोलनों का प्रादुर्भाव हुआ। इन आंदोलनों का नेतृत्व नयनारों और अलवारों ने किया। तो सातवीं और नवीं शताब्दी के बीच में एक नया धार्मिक आंदोलन शुरू होता है, ठीक है, जिसका नेतृत्व कौन कर रहे थे? नयनार। नयनार जो कि शैव संत थे, ठीक है, शैव संत का मतलब जो कि शिव को मानते थे, और अलवार का मतलब जो कि विष्णु जी को मानते थे, ठीक है। दो ग्रुप्स थे, एक नयनारों का ग्रुप था और एक अलवारों का ग्रुप था। ये संत सभी जातियों के थे, यानी शैव संत जो थे उसमें भी सभी जातियां थी, और अलवार, ठीक है, जो विष्णु जी को मानते थे उसमें भी हर तरह के जाति के लोग थे। ये शिव एवं विष्णु के प्रति सच्चे प्रेम को मुक्ति का मार्ग बताते थे। उन्होंने संगम साहित्य, जो कि तमिल का आपका एक साहित्य है, उसमें समाहित प्यार और सूरवीरता के आदर्शों को अपनाकर भक्ति के मूल्य में उनका समावेश किया। नयनार और अलवार घुमक्कड़ साधु संत थे। तो दोनों ही अलवार और नयनार घुमक्कड़ साधु संत थे, यानी एक जगह से दूसरी जगह भटकते रहते थे, ठीक है, और अपनी जो भी बातें थी वो दूसरे लोगों को बताते थे। वे जिस किसी स्थान या गांव या स्थान पर जाते थे, वहाँ के स्थानीय देवी देवताओं की प्रशंसा में सुंदर कविताएं रचकर उन्हें संगीतबद्ध करते थे। भक्ति साहित्य के उत्तर से दक्षिण आने के संदर्भ में एक प्रसिद्ध कहावत कही जाती है। तो वो लोग जहाँ भी जाते थे, जिस भी गांव में जाते थे, वहाँ के देवी देवताओं पर कविताएं रचते थे और वही कविताएं वहाँ के लोगों को सुनाया करते थे, ठीक है। उत्तर से लेकर दक्षिण आने के संदर्भ में एक बहुत ही प्रसिद्ध कहावत थी कि भक्ति द्राविड़ी उपजी लाए रामानंद, अर्थात भक्ति का उदय दक्षिण भारत में हुआ एवं उसे रामानंद उत्तर भारत लेकर आए। तो माना जाता है कि भक्ति का जो उदय दक्षिण भारत में हुआ था, भारत के जो साउथ वाले पार्ट में हुआ था, वहाँ इसे रामानंद जी लेके गए थे, ठीक है।
उसके बाद है आपका कि नैनार, जो नैनार थे हमारे, ये भगवान शिव के उपासक थे, इनकी संख्या 63 थी, ठीक है। नैनारों की संख्या कितनी थी? 63। और अलवार जो कि विष्णु के उपासक थे, इनकी संख्या आपकी 12 थी। ओके, देन आपके लिए एक गतिविधि दी गई है कि पाठ्य पुस्तक हमारे अतीत भाग दो में दी गई माणिक्य सागर की रचना का अध्ययन करें एवं बताएं कि इसमें कवि ने भगवान के साथ अपने संबंधों का कैसा वर्णन किया है। तो आपको पोयम पढ़नी है, उसके बाद आपका इसका आंसर लिखना है कि कवि ने भगवान के साथ भक्ति और प्यार का संबंध बताया है। भगवान ने भगवान के प्यार ने उन्हें सभी बंधनों से मुक्त कर दिया है, मोह माया जन्म मरण सबके भय से मुक्त कर दिया है, ठीक है। तो कवि ने भगवान के साथ भक्ति और प्यार का संबंध बताया है। उसके बाद आपका एक क्वेश्चन दिया गया है सही और गलत बताने का। जैसे फर्स्ट है आपका कि भक्ति का उदय दक्षिण भारत में हुआ, तो बिल्कुल सही, इसका आंसर आपका राइट होगा। फिर है नैनार की संख्या बारह थी, तो नहीं, इसका आपका रॉन्ग होगा क्योंकि जो नैनार थे हमारे वो सिक्सटी थ्री थे, अलवार हमारे ट्वेल्व थे, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड है अलवार भगवान विष्णु के भक्त थे, तो बिल्कुल सही, जो अलवार थे वो हमारे विष्णु के भक्त थे और जो नैनार थे वो शिव के भक्त थे, ठीक है। तो ये थी आज की आपकी वर्कशीट। आई होप आपको अच्छी लगी हो। Thank you so much.